देश और दुनिया की तमाम खबरों से रूबरू रहने के लिए बने रहिए खबर Samay Jagat के साथ।
नमस्कार, मैं नीलेंद्र मिश्रा, Samay Jagat के शो शख्सियत में आज के मेहमान हैं जयपाल सिंह यादव। आप अशोकनगर जिले की चंदेरी विधानसभा सीट से समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी हैं। पेशे से आप वकील हैं और उन्नीस से लगातार समाजवादी पार्टी में सक्रिय रहते हुए वहाँ के जिलाध्यक्ष भी रहे और विभिन्न पदों पर रहते हुए आज चंदेरी विधानसभा से प्रत्याशी हैं। वहाँ पर कांग्रेस के अभी वर्तमान में विधायक हैं और विकास के नाम पर आपका कहना है कि वहाँ कोई काम नहीं हुए हैं। किन मुद्दों के लेके आप वहाँ चुनाव मैदान में हैं?
माननीय मिश्रा जी, मुद्दे वहाँ इतने हैं कि मैं यदि सुबह से शाम हो जाए तो मुद्दे पूरे होने नहीं, लेकिन नहीं हो पाएंगे, लेकिन मैं आपको खास खास मुद्दे बता रहा हूँ। वहाँ क्या है, किसान नब्बे पंचानवे प्रतिशत किसानों की आबादी है चंदेरी विधानसभा क्षेत्र में। किसानों के लिए वहाँ कुछ नहीं है। आपने देखा भावांतर में पिछले साल जिनका सोयाबीन उड़दा तुला था, उनका कुछ लोगों का पैसा अभी तक नहीं मिला है। समर्थन मूल्य पर चना खरीदा गया, उसकी 9, 10, 11, 12, 13, 14 जून तक का किसानों का पैसा अभी नहीं आया है। कुछ लोगों का आया है तो छत्तीस सौ रुपये कुंटल का आया है। और वहाँ पे बिजली के नाम पे कुछ नहीं है। यदि पाँच हॉर्स पावर की मोटर किसान के, के बोर में डली है तो सात हॉर्स पावर का बिल नियामक आयोग यहाँ से पहुँच रहा है भोपाल से। तो वहाँ किसान के लिए कुछ नहीं है। वहाँ आदिवासी बहुल क्षेत्र है, आदिवासी लगातार पलायन कर रहा है वहाँ से रोजगार के लिए। वहाँ कोई रोजगार की सुविधा सरकार ने आज तक पंद्रह साल में कोई उपलब्ध नहीं कराई है। नौजवान के लिए कोई रोजगार नहीं, शिक्षित नौजवान वहाँ घूम रहा है। और रही विकास की बात, आवास योजनाओं की मैं बात कर दूं, ढंडोरा पीट रहे हैं कि इतनी हम सवा लाख रुपए की कुटी दे रहे हैं, तो मैं साफ कर देना चाहता हूं, मैं भारतीय जनता पार्टी के उन तमाम साथियों से पूछना चाहता हूं कि सवा लाख रुपए में भारतीय जनता पार्टी या कांग्रेस के किसी एमएलए की बाथरूम बनेगी क्या? तो ये सारे मुद्दे हैं कि वहाँ अशिक्षा है, गरीबी है और किसानों के लिए कोई इंतजाम नहीं है सरकार की ओर से। बिजली, पानी, खाद, बीज की कोई व्यवस्था नहीं है, नौजवानों के लिए कोई कार्यक्रम नहीं है। और दूसरा मैं आपको बता दूं कि यहाँ पहले भारतीय जनता पार्टी के एमएलए थे, इस बार कांग्रेस के हैं। भारतीय जनता पार्टी की सरकार में सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचार है। यदि किसी आदमी की झूठी रिपोर्ट थाने में लिखी हो जाती है तो दस हज़ार पाँच हज़ार रुपये बिना वो नहीं निपटता। हम लोग लगातार थाने में धरना दे के, प्रदर्शन करके, दबाव बना के हम लोग जनता को बचाने का काम कर रहे हैं। अभी अब चना की तुलाई हो रही थी किसानों की, तो जो प्रभावशाली लोग थे, भारतीय जनता पार्टी के लोग थे, उनकी ट्रॉली पहले तुल के चली जाती थी, किसान तीन तीन दिन पड़ा रहता था। तो इस प्रकार की जानकारी मुझको मिली, मैंने तत्काल डीएम एसएस, डीएम एसपी, तहसीलदार एसडीएम को वहां बुला के व्यवस्था सुनिश्चित कराई। मैं सुबह रोज जाता था आठ बजे नहा के, मैं देखता था कि चाहे ट्रॉली बड़े आदमी की हो या छोटे आदमी की हो, बड़े किसान की हो छोटे की हो, चाहे आम किसान हो चाहे बड़ा आदमी हो, सबकी नंबर से तुलेगी। यह व्यवस्था हम लोगों ने प्रशासन के सहयोग से वहां कराने का काम किया। भारतीय जनता पार्टी की सरकार में वहाँ इतना भ्रष्टाचार है कि बिना पैसों की थाने में, तहसील में कोई फाइल नहीं बढ़ती। पटवारी कोई गलती कर दे तो किसान अपील करना पड़ता है, कई सालों मामला नहीं निपट रहा है।
तो भारतीय जनता पार्टी की जो जनविरोधी नीतियां हैं उनका कांग्रेस के लोग इसलिए विरोध नहीं कर रहे हैं कि जनता नाराज होकर हमको वोट दे देगी।
क्योंकि आप समाजवादी पार्टी से जुड़े हुए हैं, लोहिया जी की विचारधारा से प्रभावित होकर ही आप छात्र जीवन से ही राजनीति में आए, तो आपने किन किन पड़ावों को पार करते हुए आज ये मुकाम हासिल किया है?
मैं बता दूं आपको, मैं मैं जब नेताजी रक्षा मंत्री थे उन्नीस सौ अंठानवे में, तो उस समय मैं बीए फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट था। उस समय राजामाता जी चुनाव लड़ रही थी और देवेंद्र सिंह रघुवंशी लोकसभा का चुनाव लड़ रहे थे। उस समय हम लोग, हमारी पार्टी ने एक महेंद्रपाल सिंह यादव को लोकसभा का प्रत्याशी बनाया, तो लोग नॉमिनेशन के लिए गुना जा रहे थे। मैं कॉलेज से आ रहा था तो उनकी गाड़ी दिखी, तो हम लोग उनकी साथ देखते रहे। उन्होंने बुलाया, क्या नाम है? मैंने जयपाल सिंह यादव। तो चलो गुना, हम समाजवादी पार्टी से हैं, महेंद्रपाल सिंह यादव यहाँ चुनाव लड़ रहे हैं। मैंने कहा ठीक है चलिए। मैं उनके साथ चला गया, उनकी सदस्यता ग्रहण की, उस समय से लगा हूँ, आज तक समाजवादी पार्टी में हूँ और जब तक जीवन रहेगा जब तक समाजवादी पार्टी में रहूंगा।
क्योंकि अब आप वहाँ से प्रत्याशी भी हैं, वहाँ के क्षेत्र की कौन से खास मुद्दे हैं जिनको आप वहाँ समस्या हल कराना चाहेंगे और उन मुद्दों को लेके आप चुनाव मैदान में रहेंगे?
हमारा कहना साफ है कि समाजवादी पार्टी के बिना मध्य प्रदेश में किसी दल की सरकार नहीं बनेगी। हम उसी दल का सहयोग करेंगे जो हमारी बात, जैसे कि किसानों का पूरा कर्जा माफ हो, चाहे बिजली का हो, बैंक का हो, सहकारी बैंक का, सरकारी बैंक का, प्राइवेट का, दुकानदार का या साहूकार, किसी का भी कर्जा हो, किसान को पूर्णतः कर्जा माफ करेंगे। साठ साल से ऊपर के किसान को दो हजार रुपये महीने पेंशन और बिजली, पानी और खेत तक सड़क पहुंचाना, ये सरकार कानून बना के विधानसभा में सरकार पहुंचाएगी किसान के खेत में बिजली, पानी और सड़क। किसान को न ट्यूबवेल लगाने की जरूरत है, न कुआं खोदने की जरूरत है। सरकार की जवाबदारी होगी हर खेत को बिजली, पानी और सड़क कैसे पहुंचाई जाए। बेरोजगारी की बात है कि हम लोगों को आबादी के आधार पर नौकरी देंगे। किसी जिस वर्ग की जितनी आबादी है, हम किसी को नाराज करना नहीं चाहते, चाहे वो अपर कास्ट का लोग हो, लोअर कास्ट का हो, हम सबको साथ लेके चलने वाले लोग हैं। जिसकी जितनी संख्या होगी उसको उस हिसाब से हम लोग हर योजना में उसको भागीदार बनाएंगे। अब जैसे कि गरीब, अरे आपने देखा हो बीपीएल से नीचे जमीनी वो क्या वो होती है ना, आर्थिक रूप से कमजोर हैं, गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोग हैं, उन गरीब परिवार की महिला मुखिया को हम लोग 2000 से 3000 रुपये महीने तक समाजवादी पेंशन योजना देने का काम करेंगे।
आर्थिक रूप से कमजोर,
पढ़ने वाले छात्र हैं, नौजवान हैं, उनको लैपटॉप आबादी के आधार पर, और जो गरीब बच्चे हैं स्मार्टफोन नहीं खरीद सकते उनको सूचना प्रौद्योगिकी और डिजिटल इंडिया बनाना है तो उन लोगों को स्मार्टफोन हम लोग उपलब्ध कराएंगे। और हमारे यहाँ जंगल बहुत है, सरकारी जमीन बहुत पड़ी है। हम लोगों की ये प्राथमिकता है कि यदि हम लोगों के सहयोग से जो सरकार बनेगी, हम लोग वहाँ निवेश कराएंगे, वहाँ हम उद्योगपतियों को लाएंगे एवं साइन होंगे, वहाँ पर्याप्त वहाँ सरकारी जमीन पड़ी है, वहाँ हम कोई उद्योग लगा के पहले हमारी प्राथमिकता है कि चंदेरी विधानसभा क्षेत्र के सारे लोगों को रोजगार उपलब्ध कराए जाए और बाहर के लोगों को हम जब लगाएंगे जब वहाँ के लोगों को, पूरे लोगों को रोजगार मिल जाएगा।
निश्चित ही आपके जो मुद्दे हैं, स्थानीय मुद्दों को लेकर आप चुनाव मैदान में उतरेंगे, क्योंकि भाजपा वर्तमान में सत्ता में है तो वहाँ पर एंटी इनकम्बेंसी का कितना असर है?
एंटी इनकम्बेंसी का इतना अंदर है कि अंतर है कि एक आदमी को टिकट मिलेगा, निन्यानवे जो लोग हैं उनके, निन्यानवे वो नेता हैं उनके, वो लोग कहीं ना कहीं किसी अन्य आदमी का सहयोग करेंगे, हमारा भी कर सकते हैं।
तो आज के इस खास कार्यक्रम शख्सियत में समाजवादी पार्टी के जयपाल सिंह यादव मेहमान थे। अगली बार फिर एक नई शख्सियत के साथ मौजूद रहूँगा, तब तक नमस्कार।
धन्यवाद साथी।
देश और दुनिया की तमाम खबरों से रूबरू रहने के लिए बने रहिए खबर Samay Jagat के साथ।